महाभारत में सूर्यपुत्र कर्ण को महान योद्धाओं में से एक माना जाता है। कर्ण को सूर्यदेव के पुत्र थे, जिन्हें कुंती ने जन्म दिया था। कुरुक्षेत्र की रणभूमि पर कर्ण ने अपने पांडव भाइयों को छोड़कर कौरव का साथ दिया था, लेकिन फिर भी कर्ण ने अपनी धार्मिक आस्थाओं को नहीं छोड़ा और नियम से उनका पालन करते रहे। कर्ण पूर्वजन्म में सूर्यदेव के भक्त थे और अगले जन्म में सूर्यदेव के पुत्र बने। यही कारण है कि कर्ण ने सूर्यदेव को नमन करने के लिए छठ पूजा भी की थी। आइए जानते हैं महाभारत में कर्ण द्वारा छठ पूजा करने की कहानी। कर्ण पूर्वजन्म में दंभोद्भवा नाम का असुर था, जो सूर्यदेव का परम भक्त था। दंभोद्भवा को सूर्यदेव ने 100 कवच और दिव्य कुंडल का वरदान दिया था। इस वरदान के कारण दंभोद्भवा को मारना लगभग असंभव था। इस वरदान के मुताबिक जो भी उसका कवच तोड़ेगा उसकी मृत्यु हो जाती, इसलिए कोई भी इस असुर को मारना नहीं चाहता था। ऐसे में विष्णु के अंश नरनारायण ने तपस्या करके दंभोद्भवा के 999 कवच तोड़ दिए। जब एक कवच कुंडल बच गए तो दंभोद्भवा असुर अपनी रक्षा के लिए सूर्यदेव के पीछे जाकर छुप गया। दंभोद्भवा सृष्टि के लिए एक असुर था, लेकिन सूर्यदेव के लिए वह एक परम भक्त था। जिस प्रकार एक बालक लोगों से बचकर अपने पिता के पीछे छुप जाता है, उसी तरह दंभोद्भवा भी बालक की तरह सूर्यदेव के पीछे छुप गया। यह देखकर सूर्यदेव का वात्सल्य दंभोद्भवा के प्रति जाग उठा और उन्होंने एक पिता की तरह दंभोद्भवा की रक्षा की और अगले जन्म में दंभोद्भवा को अपना पुत्र बनने का आशीर्वाद दिया। द्वापर युग में दंभोद्भवा नामक असुर ने कर्ण के रूप में जन्म लिया। असल में कुंती को दुर्वासा ऋषि ने वरदान दिया था कि वे अपनी मंत्र शक्ति से संतान को जन्म दे सकती हैं। कुंती की उम्र बहुत कम थी, इसलिए उनके मन में चंचलता समाई हुई थी। उन्होंने इस वरदान को जांचने के लिए सूर्य मंत्र का जाप किया, जिससे कर्ण शिशु रूप में पृथ्वी पर आया। इस कारण कर्ण को सूर्यपुत्र कहा गया। लोकलाज के डर से कुंती ने इस बालक को नदी में बहा दिया था। नदी में बहता यह बालक हस्तिनापुर के राजमहल में काम करने वाले दंपति राधा और अधिरथ नंदन को मिला।
शुरू से राजमहल में रहने के कारण कर्ण की दुर्योधन से मित्रता हो गई। दुर्योधन और कर्ण की मित्रता इतनी पक्की हो गई कि जब दुर्योधन ने कर्ण को राजा बनाया तो सबसे पहले अंग देश दिया। कर्ण को अंग देश के पारंपरिक रीति-रिवाज बहुत ही पसंद थे। कर्ण ने अंग देश के आसपास छठ पूजा का पर्व भी होते हुए देखा। छठ पूजा देखकर कर्ण बहुत प्रभावित हुए। द्वापर युग का अंग देश वर्तमान में बिहार है। अंग देश प्राचीन भारत के 16 महाजनपदों में से एक था। यह आज के बिहार के भागलपुर जिले में स्थित था। अंग देश में ही समुद्र मंथन के बाद मंदराचल पर्वत बना था। पौराणिक कहानियों के अनुसार अंग देश में अंगिका भाषा बोली जाती थी। जब पटना पाटलिपुत्र कहलाता था, तब भागलपुर का नाम अंग से बदलकर भगदत्तपुरम कर दिया गया था। वर्तमान में भागलपुर के आसपास के क्षेत्र अंग देश में शामिल थे। कर्ण ने अंग देश में सबसे पहले छठ पूजा होते हुए देखी। छठ पूजा में सूर्यदेव को अर्घ्य दिया जाता है, जिसे देखकर कर्ण के मन में इस छठ व्रत को करने की इच्छा जागृत हुई, क्योंकि कर्ण सूर्यदेव के पुत्र थे। अपने पिता को नमन करने के लिए कर्ण सुबह उठकर रोजाना सूर्य नमस्कार और सूर्य अर्घ्य दिया करते थे। वहीं छठ पूजा का महत्व समझकर कर्ण ने भी छठ पूजा करके सूर्यदेव और उनकी बहन षष्ठी माता यानी छठी मैया की स्तुति की थी। इस तरह बिहार और पूर्वांचल के क्षेत्रों में छठ पूजा लोकप्रिय हुई।